इस सब्जी को खाकर सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। इतनी टेस्टी सब्जी बनती ना और बनाने में बहुत ही आसान, घर के सिंपल मसालों के साथ इस तरह से आप palak ki sabji बना सकते हैं। चाहो तो टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या शाम के खाने के लिए तो आप ज़रूर बनाइएगा ये सब्जी। साथ ही अजवाइन का पराठा, तो अजवाइन का पराठा किस तरह से बनाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए सबसे पहले हम सब्जी बनाते हैं। तो मसाले के लिए हमें चाहिए लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच और धनिया पाउडर ले रहे हैं एक चम्मच। उसी के साथ हमने हींग ऐड किया है एक चौथाई चम्मच और साथ ही हमें लेना है गरम मसाला। तो आधा चम्मच के करीब हमें कोई भी तीखा वाला गरम मसाला लेना है। साथ ही हमें लेना है बेसन, तो दो चम्मच भरकर हम बेसन ले रहे हैं। कच्चा बेसन का हमने यूज़ किया है। तो इसमें पानी डालकर बस हम इसे मिक्स कर लेते हैं। यही मसाले के साथ सब्जी में गाढ़ापन आएगा। तो बस इस तरह से मिक्स कर कर हमें इसे छोड़ना है। और सब्जी बनाने के लिए दो बड़े चम्मच तेल लेकर तेल जब गर्म हो जाए तब आधा चम्मच जीरा और उसी के साथ सूखी हुई लाल मिर्च हमने ऐड की है। तो मिर्च ना फूलने तक हमें इसे फ्राई करना है। और एक तेज पत्ते को हमने तोड़कर ऐड किया है। अदरक लहसुन ऐड किया है कूटकर। लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखना है, अदरक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखना है। इस तरह से हमने अदरक लहसुन कूट कर यूज़ किया है। आप चाहो तो पेस्ट का यूज कर सकते हैं। उसी के साथ एक बड़ी कटी हुई प्याज को मैंने ऐड किया है। प्याज को ना इस तरह से कलर आने तक हमें भून लेना है। प्याज देखिए आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट हो चुका है और तेल छूट चुका है, तो प्याज अच्छे से पक चुका है। इसी के साथ हम जो मसाला पेस्ट बना कर रखे हैं ना वो हमें ऐड करना है। साथ ही ना थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करना है, जिससे क्योंकि हमने बेसन का यूज़ किया है ना तो बेसन फूलने लगता है, तो मसाला सही से अच्छे से कुक हो जाए, इसीलिए थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा। इस समय हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर हमें मसाले को चलाना है। बेसन हमने कच्चा ही लिया है, पर इस तरह से जब मसाले की सही से बुनाई कर लेते हैं ना तो बेसन का कच्चापन पूरी तरह से निकल जाता है। उसी के साथ एक टमाटर को हमने मिक्सी में चलाकर ऐड किया है। palak के साथ अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो आप टमाटर को स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें मसाले को चलाना है और मसाले में हल्का सा जब तेल दिखाई देना, जब ये कुक होने लगे तब आधा कप हमने कच्चे मटर का यूज़ किया है। तो मसाले के साथ मटर भी अच्छे से कुक होकर रेडी होते हैं। साथ ही हम ऐड कर रहे हैं नमक, जिससे टमाटर ऐड किया है ना तो ये भी अच्छे से गल जाता है। तो आधा चम्मच नमक ऐड कर कर इस तरह से चलाना है और लीड रखकर एक तीन से चार मिनट के लिए छोड़ना है, जब तक कि मटर थोड़े से ना सॉफ्ट हो जाते हैं। उसी के साथ हम palak को भी फ्राई करते हैं। तो palak को इस तरह से फ्राई कर कर सब्जी में डाला जाता है ना तो सब्जी का स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। तो 300 ग्राम palak लेकर अच्छे से धोकर बारीक कट कर लिया है और एक चम्मच तेल में हमने आधा चम्मच जीरे की बुनाई करना है। तीन से चार लहसुन की कलियाँ को भी हमने डालकर चला लिया है। उसी के साथ हम palak को इसमें डाल करना अच्छे से चलाते हैं।
एक चौथाई चम्मच हमने नमक ऐड किया है और इस तरह से फुल फ्लेम पर हमें palak को चलाना है। palak को चलाते हुए palak पानी छोड़ने लगता है तो बस इस तरह से हमें लो फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट के लिए रखना होगा और palak जब तक कुक होता है तब तक मसाला भी इस तरह से हो चुका है। तो इसी के साथ मैं इसमें ऐड करे हूँ कसूरी मेथी। एक छोटा चम्मच भरकर हमने कसूरी मेथी इसमें ऐड की है। उसी के साथ हम दही ऐड कर रहे हैं तो दो बड़े चम्मच हमें दही लेना है। दही से ना palak की sabji का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अगर आपने टमाटर नहीं यूज़ किया है सब्जी में तो आप दही की क्वांटिटी डबल रखिएगा। जैसे दो चम्मच दही लिया है तो चार चम्मच दही लीजिएगा। इसी के साथ मसाले को अच्छे से चलाकर काली मिर्च का पाउडर ऐड करना है। तो चुटकी भर इतना काली मिर्च का पाउडर ज़रूर डालिएगा। palak की sabji में काली मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। इसे हम चला लेते हैं और आधा कप पानी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इस सब्जी में ना पानी थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि हमने palak को भी कुक कर कर लिया है, इसलिए सब्जी कुक होने में बहुत ही कम समय लगता है और जितना पानी हम डालते हैं उतनी ही ग्रेवी बनकर रेडी होती है। इसे कुक करने के लिए बस दो से तीन मिनट के लिए छोड़ना है। palak का पानी भी पूरी तरह से सूख चुका है तो अब ये रेडी है। सब्जी में जब इस तरह से अच्छे से एक बॉयल उठे ना, उस समय हमें इसमें palak ऐड करना है। तो अब हमें ग्रेवी में palak का पूरी तरह से फ्लेवर निकाल कर लाना है, इसीलिए इस तरह से palak डालने के बाद अब हमें लीड लगाकर बस दो मिनट के लिए इसे रखना है। palak के साथ सीज़न के इस तरह के फ्रेश मटर जब ऐड करते हैं ना तो palak के sabji का टेस्ट दुगना हो जाता है। तो इस तरह से हमने मिक्स किया है और दो मिनट के लिए हमें छोड़ना है। तो इस तरह से सब्जी हमने बना ली, साथ ही रोटियों के लिए आटा गूंद रहे हैं तो इसी तरह से आटा गूंदिएगा। तो देखिए दो कप हमने गेहूं का आटा लिया है, अजवाइन ले रहे हैं आधा चम्मच, नमक लिया है हमने आधा चम्मच। इसे मिक्स करते हैं। उसी के साथ में ना हमें तेल ऐड करना है एक चम्मच। तो इस तरह से हम मिक्स कर लेते हैं और पानी डालकर हमें सॉफ्ट आटा गूंद कर रेडी करना है। तो इस तरह से palak के sabji के साथ अजवाइन के पराठे का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, सभी को बहुत पसंद आएंगे। और ठंड का मौसम चल रहा है तो अजवाइन तासीर में गर्म रहती है, तो आप palak की sabji के साथ, आलू के सब्जी के साथ इस तरह से अजवाइन का पराठा बना सकते हैं। तो सॉफ्ट आटा गूंद कर हमने रख लिया है, इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ते हैं। साथ ही हम सब्जी को चेक करते हैं। तो एक दो से तीन मिनट के लिए हमने मीडियम फ्लेम पर सब्जी को इस तरह से लीड लगाकर छोड़ा था ना, तो ग्रेवी में palak का अच्छे से फ्लेवर निकल कर आ चुका है और palak भी बढ़िया से हो चुकी है। ये सब्जी दिखने में बहुत ही सिंपल लगती है पर खाने में इसका फ्लेवर अच्छा आता है। उसी के साथ हम पराठा बनाते हैं। तो इस तरह से त्रिकोणी पराठा हम बना रहे हैं। अजवाइन का आप त्रिकोणी पराठा बनाएगा। तो जिस तरह से हम फुलके के लिए पेड़ा तोड़ते हैं उसी तरह से हमें पेड़ा तोड़ना है और इस तरह से छोटी सी रोटी बनाकर बीच में तेल लगा करना इसे इस तरह से पैक कर कर ऊपर से भी थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं।
दो फोल्ड कर कर हमें इस तरह से इसको त्रिकोण आकार देना है। साथ ही साइड से हम प्रेस करते हैं। और ये पराठा ना हमें ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, पतला बनाना है, जिसे सेकने के बाद ये क्रिस्पी रहता है और गर्मा गर्म सब्जी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो त्रिकोण शेप में हमें इस तरह से इसे बेल लेना है और पराठे के एजेस साइड से भी पतली रहना चाहिए। इस तरह से इसे बेलिएगा और इसे गर्मा गर्म तवे पर हमें सेकना है। तो पराठा सेकते समय ना पराठा डालने के बाद देखिए तुरंत ही हमें पराठे को पलट देना है और इस तरह से नीचे के साइड से थोड़ा ज़्यादा समय के लिए रखना है। ऊपर से हम तेल लगा रहे हैं, आप घी बटर कुछ भी लगा सकते हैं। और इस तरह से पलट कर इसे दबा दबा कर हमें पराठे को सेकना है क्रिस्पी होने तक। ऊपर से ये पराठा खाने में क्रिस्पी लगेगा और अंदर से सॉफ्ट रहेगा, लेयर्स निकलेंगी, इस तरह के पराठा बनकर रेडी होता है। तो गर्मा गर्म सब्जी के साथ हम पराठे को सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, इस तरह के वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.